ये हमारे भारत देश का गोरों है जिस गोरों के कारण पूरे विश्व की प्राचीन नगरी काशी विश्वनाथ है जहां बरुना गंगा असी इसके किनारे पर व्राजमान है वाराणसी ऐसे पावन तीर्थ में दास का आना हुगा बुरा ना माने तो एक बात कहें हिंदुत की बयार की पृथम आग लगाने वाले जंजन को जगाने वाली नगरी का नाम है कासी तो आकर हमें बड़ी प्रसनता हुई प्राचीनता है दिब्वता है अखड है और पकड़ भी कानून अपना कार कर रहा यह चुकी फैसला अधालत में है और हमें विश्वास है विजय हिंदु की ही होनी है भोले बाबा निकल चुके हैं जगह जगह भोले बाबा व्यापत हैं पूरे कणकण में कणकण में संकर है उसमें कोई संसय नहीं है और ज्ञान बापी में भी शिवजी निकलेंगे अब शेख हम आप करेंगे और आप भी काम ना करो कि हमारी आयू इतनी लंबी हो कि हम भी उनको जल चड़ा सके काशे मिश्वनार धाम बन कर तयार हुआ है प्रधन मंतरी ने विसतारी करन किया है निश्यत ही पुरा देश शिवतत्तमें होगा और पूरे देश का कर्याण होगा और अदबुत कॉरीडोर की सुन्दर बिवस्था विश्वनाजी की आया की अदबुत बिवस्था बहुत हदय कर ददद सदियों बाद माधंगार का सिवश्वनाद कमिलन हुआ है सदियों बाद हुआ है लेकिन ये भी तब देखो सेतु का कार कोई न कोई करता है राम और उस तरफ था राम जी इस तरफ थे वहाँ बिविशन रहते थे वहाँ भक्तों को मिलने के लिए राम जी को जाने के लिए सेतू का निर्मान करना पड़ा, सेतू का अर्थात है पुल, उसी प्रकार माननिय प्रधानमंत्री जी सेतू बने हैं, गंगा और विश्वनात के मिलाई के लिए बिलकूल आएंगे, राम लला आचुके हैं, राम लला ब्राजमान होंगे, अपर कासी का जय जयकार होगा और अभी मधुरा छोड़ दिये हो, आप मधुरा में भी होना है गुरुजी बताईए कि आपको सुनने के लिए लगातार लोग आते हैं, ये कहते हैं कि जो आप बताते हैं, उसके पिशे जो क्या आपको दिव्शक्ती है या भगवान की कोई अशिर्वाद भागे शुर बाला जी की क्रपा है, हमारी तीन पीडियों से अनबरत दर्भार लग रहा, तीन सो बीस बर्स प्राचीन स्वयम्हुसरी हनमायन जी महराज का विग्रह है, हमारी परंपरा में यह दर्भार जो हनमायन जी की क्रपा है, हम कोई चमतकारी नहीं है, हम कोई संत नहीं है, साधारन से एक ब्रामर मानाव बालक हैं, सबसे पहले हम सनातनी अंतरंग भाव में जो पेरना आती हैं उसको को अगर कोई कथा बेंच रहा तो खरीदार कौन है हम आप ही तो खरीदार है हम आपको जगना पड़ेगा धर्म धंदा का विसाई नहीं है धर्म शिद्धा का विसाई शिद्धा में कोई कुछ भी दे जाए जैसे कथा बिना अर्थ के नहीं होती है पर इसका मतलब रेट सूची नहीं है कि आप रेट लगाओ के इतने की ये इतने की ये इस पर हमने प्रहार किया है और उस कथा को इस्थिगत किया है कि हम ऐसी कथाएं नहीं करेंगे जिसमें ब लोग जो है ऐसा करें तो धर्म धंदा का विसे नहीं है सुर्था का विसे इसलिए हमने प्रहार किया इस्थिगत की दौरान अक्सर जो खाड़ा समीथियां होती है वो भर्जी सादूओं पर बैन लगाती है उन पर प्रतिबंद लगाया जाता है लेकिन क्या वजा है कि उ इसलिए से जोडने का काम कर ला हुगा ही सच्चा साथ है बनास में बाबा की नगरी है यहां पाबन परव पित्र पक्ष के पाबन परव पर अश्टोत्तर सरस्त स्रीमत भागवत कथा के अनुष्ठान के लिए और बनारस प्राचीन नगरी है बनारस एक पहला ऐसा सहर से ही प्रारंबो हो सकती है उसी दड़ संकल्ब को लेकर के हम अनुष्ठान के बहाने अनुष्ठान कर रहे हैं अनुष्ठान तो पित्रों की निमित्त है और बुक्त रूप में हमारा धेथा कि सनातन से पूरा इसलिए ब्रामरों को अनुस्थान पर बैठाया है। प्रतिफल है। बागेश्वर बाला जी की कृपा का विश्वनाद बाबा की क्रपा का प्रतिफल है। तो सनातनी हिंदूओ एक हो जाओ। यही जगाने का उतिश्वर लादे रादे। लादे रादे। किसी साइंस पे चलती है या किसी सुत्र पे चलती है क्या सुत्र आध्या अदुभूत अदुभूत प्रशना आपने किया है। हम कोई भविश्वानी नहीं करते हैं। हम तो बाला जी की पेरणा को बताते हैं। हम तो हनमान जी महराज की पेरणा को बताते हैं।